प्लस प्लस एक्स की मिनिंग क्या है? कि पहले एक्स की वैली इंक्रीज होगी फिर आप उस एक्स को यूज्स कर सकते हैं जिसे इस इक्जाम्पल में देखे आ इक्वोल टू प्लस प्लस एक्स मULLTIPLY वाइ बाई B तो यूनरी ओपरेटर की प्रेसिडेंस multiplication से ज्यादा होती है इसलिए पहले plus plus x होगा तो इसमें x की value increase हो जाएगी और फिर वो use होगी x multiply by b और post increment में क्या है कि पहले वो x use हो जाएगा जो इसकी current assigned value है और फिर बाद में after semicolon वो x की value increase होगी तो एक प्रेक्टिकल देखते हैं प्रेक्टिकल पुने ज्यादा समल में आगा एक वेरियेवल लेते हैं x int x is equal to 4 और प्रिंट कराते हैं फिल्ट एर परसेंट आफ टी x++ तो x++ पोस्ट इंक्रिमेंट है तो प्रिंट क्या होगा 4 इसके बाद अगर आप प्रिंट एफ लिखते हो x is equal to % of d, x तो इसका आउट्पूट क्या आएगा तो पहले प्रिंट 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 में x की value क्या होगी increase नहीं होगी क्योंकि वो पोस्ट इंक्रिमेंट है तो इसकी value 4 इंक्रिंट होगी but after semicolon of first printf that will be increased by 1 तो जब हम इसको run करते हैं तो output क्या आएगा पहले 4 आएगा x की value फिर वो इंक्रिंट होके 5 हो जाएगी अगर यह हम आपको pre-increment कर दें तो अब क्या होगा अब x की value जो है पहले increase होगी तो मलब पहले ही printf में x की value 5 हो जाएगी और next में 5 तो रहेगी है तो output क्या है 5 और 5 ऐसी decrement भी होता है अगर हम decrement कर दें तब output क्या आएगा x की value पहले decrease होगी फिर print होगा तो 3 और 3 और 3 और जब कि post में क्या होगा पोस्ट डिक्रिमेंट में पहले 4 प्रिंट होगा और फिर वो decrease होगी अब एक नया variable लेते हैं y, y और y equal to minus minus x तभी ज्यादा समझ मैंगा है अब यहां मैं y को print कराते हैं तो output क्या आएगा x की value 4 है तो जैसे y equal to minus minus x किया x की value पहले decrease होगी इस expression का explanation क्या है कि पहले यह decrease होगी comment में लिखते है that is also equal to y equal to x is equal to x minus 1 and y equal to x इस expression की complete meaning क्या है कि x is equal to x minus 1 and y equal to x इसलिए जब आप output generate करेंगे तो आपके output की आएगा 3 और 3 और जब हम इसको पोस्ट कर देंगे तो पोस्ट में क्या होगा कि पहले y equal to x होगा इसका complete description है और फिर x is equal to x इन दो sentence को combine करके y equal to x plus लिख सकते हैं जब हम output है तो y की value क्या होगी 4 और x की value क्या होगी 5 इसलिए रन करेंगे तो इसलिए प्री इंक्रेमेंट पोस्ट इंक्रेमेंट इसमें आप एक variable भी लेख सकते हैं जिसमें आपको और operation clear होगा जैसे a equal to 2 और यहां मैंने क्या लिख दिया a multiply by 2 तो अब इसका output a multiply by x++ तो output क्या होगा a की value क्या है 2 और multiply by x++ है तो x++ मतलब यहां increase नहीं होगा after semicolon x की value increase होगी तो x की value current क्या है 4 तो 4 multiply by 2 तो y की value क्या हो जाएगी 8 और x की value जब हम print करेंगे second printf में x की value क्या होगी after this semicolon यह x की value increase हो जाती है तो यहां पे होगी 5 अगर हम यहां पे x minus minus कर देंगे post decrement तो क्या होगा इस sentence की meaning कि a multiply by x minus minus x minus में यह post decrement है तो after semicolon x की value जह है वो decrease होगी तो यहां 2 x 4 8 हो जाएगा और x की value last में आजाएगी 3 so this is post and pre increment and decrement thank you